Hello everyone, welcome back to my channel. और देखिए आज हमने बनाई है ये बिल्कुल खस्ता कुरकुरी सेवई वाली gujiya की recipe और इसे बनाना बहुत ही इजी है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप मैदा। एक कप मैदे में मैंने लिया है दो से तीन टेबलस्पून घी या ऑयल, आप कुछ भी ले सकते हैं। पर घी और ऑयल ज़्यादा ना डालें, अगर ज़्यादा डाल देंगे तो जो आपकी gujiya होगी वो सॉफ्ट हो जाएगी, इसलिए आप इसमें दो से तीन चम्मच ही ऑयल यूज़ करें। अब इन ऑयल को अच्छे से हाथों से मिक्स करना है जब तक कि ये अच्छी तरह से हाथों से मिक्स ना हो जाए। देखिए इसे अच्छे से मिक्स करना है और फिर मिक्स करने के बाद हमें इसे बना के मुट्ठी बांध के देखनी है। अगर ये बंद रही है that means ये हो गया है। और इसके लिए हम एक ट्रिक्स यूज़ करेंगे। हमें लेना है बिल्कुल बर्फ़ वाला ठंडा पानी, बिल्कुल बर्फ़ वाला पानी है, बिल्कुल चिल्ड वाटर, और इसके साथ थोड़ा थोड़ा पानी मिक्स करके इसका एक डो बना के रख लेना है। डो जो है वो सेमी स्टिक लगाना है, ज़्यादा ना सॉफ्ट ना ज़्यादा हार्ड, जैसा हम पूरियों के लिए बनाते हैं ना वैसा। जो हमने ये ठंडा पानी यूज़ किया था ना बर्फ़ वाला, इससे क्या होगा कि हमारी जो ये gujiya है ये सॉफ्ट नहीं होगी। चाहे आप इसे दो तीन दिन बाद भी अगर खाएंगे ना तो ये बिल्कुल वैसे ही खस्ता और कुरकुरी रहेगी। तो डो को हमने रेस्ट करने के लिए रख दिया। अब हमने एक पैन लिया है, पैन में हमने डाला है दो चम्मच घी। अब दो चम्मच घी जब गर्म हो गई है तो हमने इसमें अपने दो से तीन चम्मच बादाम लिए थे, जिसको हमने अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लिया है। और रोस्ट करने के बाद हम अपनी पसंद के इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स मिक्स कर सकते हैं। मैं इसमें ज़्यादा ड्राई फ्रूट यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि हम इसे सेवइयों के साथ बना रहे हैं, तो इसमें सेवई का फ्लेवर हम ज़्यादा रखेंगे। अगर आप चाहती हैं तो आप और अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स डाल सकती हैं। जब हमारा बादाम अच्छे से रोस्ट हो गया है तो हम इसमें थोड़े से किशमिश डाल देंगे। और फिर हमने लिया है बारीक वाली सेवइयाँ, ये रोस्टेड सेवइयाँ हैं। अगर आपकी सेवइयाँ रोस्टेड नहीं हैं तो आप इसे अच्छे से घी से में रोस्ट कर लें, पर मेरी सेवइयाँ जो है वो रोस्टेड हैं, तो इसे हम पहले अच्छे से छोटा छोटा बारीक बारीक हाथों से इसको क्रश कर लेंगे। तो ये एक कप के बराबर मैंने लिया है। अब इसे अच्छे से हाथों से क्रश करके बिल्कुल ऐसे ही क्रश करेंगे। और मैंने एक पैन लिया है जिसमें हमने ऑयल को हल्का सा गर्म कर लिया है। जब हमारा ये ऑयल या घी जो भी आप ले रहे हैं ये गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे अपनी सेवइयाँ। हम अपनी सारी सेवइयों को इसके अंदर आधा मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। खाली इसको हमें गर्म करना है, रोस्ट नहीं करना है इसे घी में। बस वही जो हमारा बाकी का बचा हुआ घी था ना, जो हमने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करने के बाद जो घी बचा हुआ था, बस उसी में हल्का सा इसे गर्म कर लेंगे। बस इसे सौटे करना है, इसे आप आधे मिनट से ज़्यादा इसे इसके साथ ना भुनें। बस आधा मिनट हो गया है, हम इसको भी एक प्लेट में निकाल लेंगे।
इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और सेम पैन में मैंने लिया है घर का बना हुआ mava है ये। अगर आपने इसकी recipe नहीं देखी तो इसे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, इसे ज़रूर चेक करें। और मैंने ये घर का लिया हुआ mava है, ये भी अच्छे से इसके साथ ही हम रोस्ट करेंगे। ये भी हम ज़्यादा नहीं लेंगे, थोड़ा सा ही लेना है ताकि ये इसके साथ बाइंडिंग हो जाए इसकी अच्छे से। इसको भी हमें दो से तीन मिनट के लिए रोस्ट करना है जब तक कि ये बिल्कुल डो की तरह ना बनने लगे। इसे अभी ये सूखा सूखा लग रहा है, इसे हम भुनेंगे जब तक कि इसमें से घी रिलीज़ ना हो जाए। जब घी हमारा रिलीज़ होने लगेगा और इसका कलर हल्का सा हमें चेंज हो जाएगा तो हम इसे भी अपने प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो जितना हमने ये सेवई ली थी ना, सेम क्वांटिटी में हमें लेनी है शुगर। मैंने यहाँ पे बूरा यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो जो आपके घर में शुगर है ना उसे ग्राइंड कर ले और शुगर पाउडर भी आप ले सकते हैं। अब हमने इन सबको अच्छे से मिक्स कर देना है। मीठा आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। ये gujiya ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। इसे अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए हमें अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। ये अच्छे से मिक्स होने के बाद हम चलिए अपनी stuffing हमारी बनकर तैयार हो गई है।
stuffing को हमें सूखा ही रखना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये बिल्कुल गीला नहीं होना चाहिए।
अब हम अपनी जो हमने डो बना के रखा था ना, वहाँ चलते हैं। तो चलिए हम अपनी डो की तरफ चलते हैं। छोटे छोटे लोइयाँ लेंगे और इसे अच्छे से बेलते हुए हल्के हाथों से, इसमें हमने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया था, आप चाहे तो मैदा भी डस्ट कर सकते हैं। और जैसे हम पूड़ियों के लिए पूड़ियाँ बनाते हैं ना, उस जितना मोटी हमारी पूड़ियाँ होती है हमें उतनी ही मोटी हमें उतना ही हमें इसकी भी gujiya की भी पूड़ी बेलनी है। देखिए इसकी थिकनेस पूड़ियों जैसी ही है, ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना ना ज़्यादा पतला रखना है। और इस तरह से हमने सारी पूड़ियाँ बना के तैयार कर लेनी है। अब हमने लिया है एक gujiya मोल्ड और gujiya मोल्ड को हम अच्छे थोड़ा सा आटे से डस्ट करेंगे इसके ऊपर और एक्स्ट्रा आटे को हम उसी में एक्स्ट्रा जो आटा होगा उसे हम अलग झाड़ कर रख देंगे। और जब इसको के ऊपर हम एक एक करके पूड़ियाँ रखेंगे, एक पूड़ी रखेंगे हम इसके ऊपर इस तरह से, और हमने अच्छे से एक बड़ा चम्मच stuffing इसके अंदर डाला है। देखिए एक बड़ा चम्मच stuffing हमने उठाया है, इसके अंदर डाला है और फिर हमने इस मोल्ड को बंद कर दिया है। जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे इसमें से डिस्कार्ड कर दिया है, उसे हम दोबारा पूड़ियाँ बनाने में यूज़ कर लेंगे। और इस तरह से हमने अपनी सारी gujiya इसी तरह फिल करके भर के रख ली है। अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप हाथों से भी डिज़ाइन बना सकते हैं या आप एक फोक की हेल्प से भी इसके चारों साइड डिज़ाइन बना सकते हैं। और इसी तरह से हमने अपनी सारी सेवई वाली गुजियों की फिलिंग फिल करके हमने इसके रख ली है। और फिलिंग भरते टाइम ना एक बात का ध्यान रखिए कि आप ज़्यादा फिलिंग ना भर दें, अगर ज़्यादा फिलिंग भर देंगे तो gujiya जो है हमारी फट जाएगी और अगर कम फिलिंग भरेंगे तो वो अच्छे से फूलेगी नहीं। तो इसलिए फिलिंग बराबर भरे, उतना ही भरे जितना इसके अंदर ज़रूरत हो।
तब तक हमने एक पैन में ऑयल को अच्छे से मीडियम हॉट कर लिया है। अब ये मीडियम गर्म है और गैस की फ्लेम को अभी लो कर लें और एक एक करके जितनी gujiya इसके अंदर आएंगी उतनी gujiya इसके अंदर डाल दें। एक बार में ज़्यादा gujiya ना डालें वरना हमें फ्राई करने में दिक्कत हो सकती है। तो उतनी ही gujiya डालें जितना इसके अंदर स्पेस है और फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखें, हाई ना रखें, वरना वो अंदर से तो पक जाएगा, बाहर से तो पक जाएगा और अंदर से वो कच्चा रह जाएगा। तो इसलिए फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है और इसे तब तक नहीं छूना जब तक ये एक साइड से अच्छे से पक ना जाए। देखिए इसके ऊपर मैं हल्का हल्का ऑयल डाल रही हूँ और अब हम इसे अलट पलट करके अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक, गोल्डन कलर आने तक हम इसे फ्राई करेंगे। इन सभी को हम एक छन्नी में निकाल लेंगे और एक्स्ट्रा ऑयल यहीं पर हम डिस्कार्ड कर देंगे और फिर एक टिश्यू पेपर पे इन सबको हम अच्छे से निकाल लेंगे। तो देखिए ये हमारी सेवई वाली गुजिया बनकर तैयार है। आपको ये कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और मुझे सजेस्ट भी कीजिएगा कि मैं आपके लिए और क्या बनाऊं। तो हमारी gujiya जो है वो बनकर तैयार है। चलिए हम इसकी प्लेटिंग करके आपको दिखाते हैं। देखिए देखने में कितनी माउथ वाटरिंग लग रही है ना। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी ज़रूर करें। Thank you.